नमस्कार, मैं हूं चीनू, स्वागत है आप लोगों का Bebaak Rai में। धर्म और आस्था जो कि अक्सर लोगों को जोड़ने का काम करती है, लेकिन वही धर्म और आस्था जब लोगों को एक दूसरे के खिलाफ खड़ा कर दे तो नासूर बन जाती है। यूं तो विश्वास और मान्यताओं को लेकर लड़ाई कोई नई बात नहीं है। धर्म में विचारों को लेकर लड़ाई अक्सर होती आई है। अक्सर ये लड़ाई इतनी बढ़ जाती है कि खून खराबे तक में तब्दील हो जाती है। हमारे देश में भी इस साल कुछ ऐसे ही मामले घटित हुए जहां धर्म के नाम पर सांप्रदायिक दंगे हुए और आस्था के नाम पर लोगों की मानसिकता के साथ खिलवाड़ किया गया। ऐसे ही कुछ मुद्दों पर आज हम चर्चा करेंगे, जिसमें सबसे पहले हम बात करेंगे गुरु शंकराचार्य के बारे में, जिनका मानना था कि Sai Baba भगवान नहीं है और लोग उनकी पूजा करना बंद कर दे और जो उनकी पूजा करते हैं वो भगवान राम और शिव जी की पूजा करना बंद करे। तो सबसे पहले मैं इस मुद्दे पर एडविन जी से जानना चाहूंगी कि आप इस पूरे मामले को किस नजरिए से देखते हैं?
अ, देखिए, इस तरह का बयान यदि एक धार्मिक, अ, जो नेता हैं या उच्च पद पर बैठे हुए व्यक्ति हैं उनकी तरफ से आता है तो बाकी थोड़ा सा कष्ट तो होता ही है, क्योंकि आप म-, मान्यताओं के ऊपर सवाल खड़े करते हैं। आप ये बोलते हैं कि नहीं, अगर आप ऐसा करेंगे तो आप इसको नहीं मानेंगे, मतलब एक तरीके से आप शर्त लगाते हो कि अगर आप इनको मानेंगे तो इनको नहीं मानेंगे, जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए। मुझे लगता है कि मेरी मान्यता श-, अ, साईं में अगर है तो है, उसको आप कहकर नहीं काट सकते, क्योंकि मेरा विश्वास यदि उनके ऊपर अडिग है और आ गया है तो किसी के कहने पे या किसी के, अ, बोलने पर भी शायद मेरा वो विश्वास टूटेगा नहीं। तो एकदम से इस तरह की बात बोल देना कि यदि जो लोग उनको पसंद करते हैं वो भगवान राम को पसंद ना करें, तो मेरे ख्याल से ये थोड़ा वाजिब नहीं था और उनको कम से कम इतनी बड़ी बात नहीं बोलनी चाहिए थी, जिसके बाद पूरी की पूरी कंट्रोवर्सी खड़ी हो गई। बहुत सारे लोगों ने उनके खिलाफ भी बोला, बहुत सारे लोगों ने उनके पक्ष में भी बोला, बहुत सारे लोगों ने साईं जी के पक्ष में भी बोला। तो इस तरह की तमाम बातें सामने आई। तो एक अगर आप, अ, इतने बड़े पद को आप पे आप बैठे हुए हैं जहाँ से आप लोगों की बात को उसकी बात लोग आपके यहाँ सुनते हैं और उस पर अमल करते हैं, तो कम से कम सोच समझ के बोलना चाहिए कि कहीं इस बात से कोई कंट्रोवर्सी तो पैदा ना हो जाए, कहीं लोगों के अंदर जो एक विश्वास किसी के प्रति है वो ना टूट जाए। तो ये सब चीज़ों को देखते हुए बोलना चाहिए, क्योंकि आप एक बहुत बड़े वर्ग को के साथ जुड़े हुए हैं, आपकी बात का असर होता है, तो कम से कम बात को थोड़ा सोच समझ कर, अ, बोलना ही चाहिए।
जी, लोगों की आस्था के साथ खिलवाड़ नहीं होना चाहिए। जि-, जिस इंसान की जिस चीज में मान्यता है उसके ऊपर सवाल खड़े नहीं होने चाहिए, ये एडविन जी का मानना है। अक्षय जी, आप इस पूरे मसले पर क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि जिस तरह हिंदुओं के दो गुट आमने सामने आ गए थे इस विवाद को लेकर?
जी हाँ चीनू, ये एक बड़ा गंभीर मसला था और जिसमें शंकराचार्य का बयान, मेरे कहने का मतलब ये है कि शंकराचार्य को उस समय में क्यों आपत्ति नहीं होती जब ढोंगी ढकोसले वाले बाबा तरह तरह के कारनामे कर जाते हैं। अभी हाल में एक वाकया हुआ था जिसमें एक ढोंगी बाबा का भंडाफोड़ हुआ था। ऐसे समय में क्यों शंकराचार्य जी अपनी जिम्मेदारी नहीं निभाते हैं? वो Sai Baba के लिए तो बोल देते हैं, उन्हें ऐसे समय में भी बाहर आना चाहिए और ऐसी चीज़ों को भी उजागर करना चाहिए, ना कि Sai Baba के प्रति आस्था रखने वाले लोगों को अलग करने वाली बात होनी चाहिए, ना इस ढंग से तोड़ने वाली चीज़ें होनी चाहिए। बहुत सारे ऐसे मुद्दे रहे हैं जिनमें बात होनी चाहिए लेकिन शंकराचार्य नहीं करते हैं। वो शंकर, वो Sai Baba और राम और कृष्ण में आस्था रखने वाली इन चीज़ों के बारे में बोलते हैं। तो मेरा मानना है कि शंकराचार्य का एक बड़ा अजीब सा और विवादास्पद सा बयान आया था। इससे पहले कभी भी ऐसा कुछ नहीं हुआ था, लेकिन पता नहीं ये लोगों को तोड़ने के लिए उन्होंने क्या एक इस ढंग का बयान दे दिया था।
कहीं ना कहीं ये बयान लोगों को, लोगों में मतभेद पैदा करने के लिए दिया गया, ये अक्षय जी का मानना है। दीक्षा जी, आप इस पूरे मसले पर क्या कहेंगी?
देखिए चीनू जी, मैं एडविन जी की बात से बहुत हद तक सहमत हूँ कि उच्च पद पर बैठकर इस तरह की तुच्छ बातें करना बेहद ही गलत है। और अगर शंकर शंकराचार्य जी को इस तरह का बयान देना ही तो, तो बहुत सारे धार्मिक मसले ऐसे हैं जो लोगों को गलत राह पर ले जा रहे हैं। आप बहुत सारे बाबा ऐसे हैं जो गलत तरह की हरकतें करते हैं और लोग उनके साथ गलत रास्ते पर चल देते हैं। तो शंकराचार्य जी उन लोगों को रोकें, उनके ऊपर इस तरह की बयानबाजी करें। एक Sai Baba जो कि पिछले समय में लोगों की मतलब काफ़ी समय से लोगों की आस्था का प्रतीक बनते आए हैं, आप उन पर बयान दे रहे हैं। आप उन लोगों पर बयान क्यों नहीं दे रहे जो इंसान होकर भगवान की पदवी लिए बैठे हैं? आप क्यों आसाराम जैसे बाबाओं को लेकर बात क्यों नहीं करते? आप आखिर Sai Baba इतने बड़े पद पर बैठे इंसान जिसे लोग भगवान मानते हैं, भगवान की तरह पूजते हैं, आप उस उस व्यक्ति को लेकर बयान कर दे रहे हैं, तो आप ऐसे तुच्छ लोगों के लिए बयान क्यों नहीं दे रहे? वो भी एक इतने अच्छे पद पर बैठ के जहाँ लोग आपकी बातों को सुन रहे हैं, जहाँ आपकी बातें लोगों को कहीं ना कहीं इफेक्ट करती हैं, वहाँ बैठकर आप इस तरह की नीची बातें करते हैं, तो दिस इज़ वेरी शेमफुल और उन्हें ये चीज़ें समझनी चाहिए।
जी बिल्कुल सही, लोगों की आस्था के साथ खिलवाड़ नहीं होना चाहिए। जिस व्यक्ति की जिसमें आस्था है उसे मानने पर कोई प्रतिबंध भी नहीं लगाया जाना चाहिए, क्योंकि हमारे देश में बहुत से ऐसे ढोंगी बाबा हैं जिन पर सवाल उठना चाहिए, उन पर अगर नहीं उठता है तो ऐसी इस तरह की बयानबाजी नहीं होनी चाहिए। अब हम बात करेंगे संत रामपाल जी के बारे में, जिन्हें हाल ही में जेल हुई है। उनके ऊपर अवैध जमीन और हत्या तक के मामले दर्ज है। इन सब के बावजूद एक बड़ी तादाद में लोग उनके समर्थक हैं। आप इस पूरे मामले को किस नजरिए से देखते हैं?
मैं ये मानता हूँ कि जो हमारे अंधविश्वासी लोग हैं वही इस बाबाओं के चक्कर में आते हैं। रामपाल जी कोई गुरु नहीं है, कुछ नहीं है। उन्होंने 10-20 एकड़ ज़मीन ले ली, वहाँ बैठ गए। अब फॉलोअर्स चाहिए तो ये कोई ना कोई रणनीति है जिस हिसाब से वो आदमियों को इकट्ठा कर रहे हैं। रामपाल कोई गुरु नहीं है, वो तो लोगों को इस तरह से उन्होंने भटकाया है और इस तरह से उन्होंने आस्था किया है, एक तरह से जादूगर तरह का काम कर रहे हैं वो। तो लोग उनके साथ जुड़ गए हैं और उनके साथ उनको फॉलो कर रहे हैं। आज उसी का आप देखिए कि वो दुष्कर्म जो भी कुछ करा है या फॉलोअर को ले गए हैं, आज वो जेल के अंदर बंद है, कोई फॉलोअर इनके साथ नहीं है। तो वो कोई ऐसे गुरु भी नहीं है। ऐसे बाबा राहिम राम रहीम है, उन पे भी बड़ी चर्चा का विवाद की बात चल रही है। तो ये सब जो गुरु हैं ये सब अपने फॉलोअर्स बना रहे हैं, वो अपना फ़ायदा देख रहे हैं और कुछ नहीं देख रहे हैं। ये सब किसी भी चीज़ से, ये धर्म से रिलेटेड तो है ही नहीं, इनका कोई धर्म है ही नहीं।
कहीं ना कहीं एक चीज और, रामपाल जी के पूरे मामले पर कानून की काफी अनदेखी की गई। उन्हें कोर्ट की ओर से काफी बार समन भेजा गया था जिस पर लगातार कोई जवाब नहीं आया। इस मुद्दे पर आप क्या कहती हैं गायत्री जी?
अंधविश्वास जो है लोगों की तरफ से पाला गया है। सबसे बड़ी बात आसाराम पार्ट टू ने कहूँगी, जैसे कि आसाराम थे, उन्होंने काफ़ी उस तरह की कर्म कर रखे थे, तो आज आखिर वो जेल में है। संत रामपाल उसी कड़ी में दूसरे नाम है जो जिस तरह की उन्होंने अवैध, जैसा कि मैंने सुना कि उन्होंने किलेबंदी कर रखी थी, उन, उनके ऊपर लोगों, श्रद्धालुओं के उन पर अंधविश्वास था।
एडविन जी, आप इस बारे में क्या कहेंगे? जिस तरह कोर्ट के, कोर्ट ने नोटिस भेजा और समर्थकों ने विरोध किया, उन्हें नहीं पकड़ने दिया, इस पूरे मामले पर आप क्या कहेंगे?
बिल्कुल, गायत्री जी की बात से मैं सहमत हूँ कि एक तरीके से अंधविश्वास लोगों का था और यहाँ पर जब अंधविश्वास होता है तो इस तरह की चीज़ें सामने आती हैं कि आप बिना किसी सोच विचार के बस उसके, उनके पीछे लग जाते हैं। मतलब कि आपने सच्चाई को जाने बगैर आपने उनके बस उनके जो विश्वास है उनके प्रति वो अपना कर देना है और उसके ऊपर क्या होना है नहीं होना है ये हम तय नहीं कर पाते, और जब ये तय होता है तो बहुत देर हो चुकी होती है। संत रामपाल की आप बात कर रहे हैं तो उन्होंने जिस तरह से अपने आप को कवर करने के लिए लोगों का इस्तेमाल किया, पूरी की पूरी भीड़ जमा हो गई, मतलब एक कानून से भी ऊपर उठने की बात है।
एडविन जी, ये मामला कोई आज का नहीं, सालों पुराना है। कानून ने कई बार इस पर एक्शन लेने की कोशिश की, लेकिन बावजूद इसके उनके समर्थक बार-बार इस बात का विरोध करते रहे।
नहीं, मैं ये कहना चाहता हूँ, यदि कोर्ट ने आपको कोई समन भेजा है, आपको अदालत में बुलवाया है किसी मामले को लेकर, यदि आप सच्चे और निष्पक्ष और सब आप साफ सुथरी छवि की हैं तो आप अपनी बात को अदालत में पेश करिए ना कि भाई मैंने मैंने कोई गुनाह नहीं किया है। अदालत बनी हुई इसीलिए है, यदि आप अदालत में जाओगे छोटे नहीं हो जाओगे। मेरे मानना तो यह था कि उनकी वजह से कई लोगों की जान गई। ये शायद उन्हें अब इस बात का एहसास हो रहा होगा कि उनकी वजह से आज वैसे भी आज जेल में है या नहीं है वो।
जी।
इससे अच्छा तो ये होता है कि वो पहले ही समर्पण कर देते या पहले ही पुलिस की बात मान लेते तो इतना तामझाम सब क्यों होता। तो मेरा कहने का मतलब यदि आप बाबा हैं, आप एक पद को आप बैठे हुए हैं कि भाई मैं लोगों के, के प्रति आस्था का केंद्र बना हुआ हूँ और उसके बावजूद भी आप इस तरह की हरकतें करते हैं, मेरे ख्याल से ये बहुत मेरे, उनको एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए और कड़ी से कड़ी कार्रवाई ऐसे लोगों के ऊपर होना चाहिए, खासकर जो कानून को अपने से नीचे समझते हैं उसको खुद अपने उससे ऊपर आकर बैठ जाते हैं। तो बड़ा मेरे ख्याल से कंट्रोवर्शियल मामला है और इस पर ज़रूर लगाम लगनी चाहिए ऐसे लोगों पर, खासकर जो कि अपने आप को बहुत बड़ा मानने लगते हैं, देश से ही बड़ा मानने लगते हैं।
कानून के साथ खिलवाड़ करना बेहद ही गलत बात है। अब अब हम बात करते हैं आशुतोष महाराज जी के बारे में, जिन पर इस बात की पर इन, जिन पर इस बात को लेकर असमंजस की स्थिति बनी हुई है कि वो मृत है या समाधि में है। उनके समर्थकों का मानना है कि इससे पहले भी वो इस तरह की समाधि ले चुके हैं। वहीं कुछ लोगों का यह भी मानना है कि वो मृत है। आप इस पूरे मामले पर क्या कहना चाहेंगे?
देखिए चीनू, इस पर कोर्ट का ऑलरेडी बयान आ चुका है और कोर्ट ने ये कहा है कि उन्हें निकाल लेना चाहिए बाहर और ऐसा कुछ भी नहीं है कि कोई आदमी ऐसे जीवित नहीं हो जाता। और दूसरी बात मैं ये कहना चाहूँगा कि जो लोग धर्म का बाजारीकरण कर रहे हैं और पैसा उससे पैसा कमा रहे हैं तो ऐसे लोगों को लोगों को भी खुद चाहिए कि वो ऐसे लोगों से अवेयर रहें, जहाँ पे पैसा और ये सारी चीज़ें आ रही हैं, वहाँ पे लोगों को नहीं इन्वॉल्व होना चाहिए और अदालत में पहुँचना चाहिए ऐसे मामलों को लेके, पुलिस से शिकायत करनी चाहिए। और ये तो सरासर एक खिलवाड़ है। दोबारा जीवित होने वाला जो मामला है, ये एक बहुत बुरी चीज़ है और इन चीज़ों का विरोध होना चाहिए और कोर्ट को फटाफट एक्शन लेना चाहिए।
जी दीक्षा जी, मैं आपसे जानना चाहूँगी कि हमारे देश में अक्सर सांप्रदायिक दंगे भड़कते हैं। ये सांप्रदायिक दंगे जो होते हैं, ये सियासतदार अपने आप को बचाने के लिए घड़ते हैं या फिर स्थिति ऐसी उत्पन्न होती है जिसके चलते ये सांप्रदायिक दंगे हो जाते हैं, या फिर लोग एक दूसरे को सहन नहीं कर पाते या धर्म को लेकर मतभेद इतने होते हैं। क्या कहना चाहेंगे आप इस बारे में?
चीनू जी देखिए, जब भी किसी कोई सांप्रदायिक या दो गुटों के बीच में जब भी इस तरह की कोई घटना होती है तो बेहद जायज़ सी बात है कि हर एक घटना जो होती है वो पहले से पूरी मेंटेन नहीं होती, कुछ चीज़ें सडनली भी होती है। तो हम ये नहीं कह सकते कि वाकई में राजनीतिक दल इन सबको अपने फ़ायदे के लिए गढ़ते हैं, लेकिन हाँ कुछ केस ऐसे होते हैं जो इस, इस तरह की राजनीति में यूज़ किए जाते हैं। अभी जैसे कि आपने बात की बाबा समाधि लिए बैठे हैं, तो उस अगर आप ऐसी बातें करते हैं कि बाबाओं की गलती, तो आप ये भी तो देखिए वो जनता जो ना आँख बंद करके फॉलो करने लगती है, कहीं ना कहीं उन्हें भी तो ये चीज़ समझनी चाहिए कि आप, आप भी एक इंसान है, सामने वाला व्यक्ति भी एक इंसान है। तो आप एक खुद भी इंसान है और आप सामने वाले व्यक्ति को भगवान बना रहे हैं। या तो इसमें ये हो सकता है कि आपकी भगवान पर मान्यता बिल्कुल खत्म हो गई है, या इस पर दूसरा पक्ष ये हो सकता है कि आपका दिमागी संतुलन हिल चुका है कि आप अपने दिमाग से ना सोचकर दूसरे के दिमाग पर इतना विश्वास करने लगे हैं। तो ये चीज़ें पूरी तरह से उलझी हुई हैं।
जी दीक्षा जी, कीर्ति जी, आप क्या कहना चाहेंगे सांप्रदायिक दंगों को लेकर? ये ये स्थिति अपने आप पनपती है या फिर ऐसी स्थिति उत्पन्न की जाती है सियासतदारों द्वारा?
ये उत्पन्न की जाती है, ऐसे नहीं होती है। ये जो मुद्दे होते हैं ये धर्म को लेकर ही करे जाते हैं। ये दो धर्मों के बीच में एक इस तरह से वो बनाया जाता है कि जिससे कि वो दंगे फैले और उसका फ़ायदा कोई ना कोई पॉलिटिकल पार्टी लेती है। इसका कोई वो नहीं है कि ये होने ही होने हैं। ये तो उस तरह से किसी को आकर्षित,
कहीं ना कहीं आपका मानना है कि राजनीतिक दल अपने फायदे के लिए ये सब कराते हैं।
अब जो हिंदू बनाए जा रहे हैं या मुसलमान से हिंदू या जो परिवर्तन करा जा रहा है इस वक्त जो देश में चल रहा है वो क्या है? वो कोई मामला है नहीं, वो ज़बरदस्त उजागर किया गया है। और ये अंधविश्वासी लोग हैं वो जो यहाँ से वहाँ यहाँ से वहाँ भटक रहे हैं। ये खाली पॉलिटिकल पार्टी इस वक्त जो इलेक्शन होने उस मुद्दे को नरम गरम करने के लिए ही कर रहे हैं बस।
भारत जो कि एक धर्म निरपेक्ष देश है, उसमें हाल ही में जिस तरह धर्मांतरण के मामले सामने आ रहे हैं वो वाकई एक बड़ा सवाल खड़ा करते हैं। कोई हिंदू बन रहा है तो कोई मुसलमान तो कोई ईसाई। आप क्या कहना चाहेंगे इस पूरे मामले पर, जिस तरह हाल फिलहाल में आगरा में और बहराइच में ये मामले सामने आए, इस पर आप क्या कहते हैं एडविन जी?
देखिए, बिल्कुल आपने सही कहा कि धर्मनिरपेक्ष देश है और यहाँ पर सबको अपनी हिसाब से मान्यताओं का हक है। यदि आपका मान्यता मुस्लिम धर्म में है, या आपकी मान्यता क्रिश्चियनिटी में है, आपकी मान्यता हिंदूज़ में है, या आपकी मान्यता सिख में है, सिखिज़्म में, तो कहने का मतलब है कि आप कहीं भी अपने आप को जोड़ सकते हैं, किसी भी धर्म को मान सकते हैं। उसके हिसाब से हम देखें तो कोई धर्म छोटा या बड़ा नहीं है, मान्यताओं के हिसाब से बात की जाए, सबका अपना एक महत्व है, सब अच्छी बातें सिखाते हैं, सब भी आ, समाज को बेहतर बनाने के लिए प्रयास करते हैं। लेकिन जिस तरह से सियासत इस मसले पर अभी फ़िलहाल देखने को मिल रही है, ये बड़ा ही <coughs> सोचनीय प्रश्न है कि हम एक ऐसे देश में रहते हैं जहाँ पर तमाम धर्म, संप्रदाय और जाति के लोग रहते हैं। उस जगह पे हम लोगों का जो एक सौहार्दपूर्ण वातावरण है उसको बिगाड़ने का प्रयास किया जा रहा है और बार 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 इस तरह की बयानबाजी हो रही है कि कहीं ना कहीं वो आपस में खटास उत्पन्न कर रही है। मैं ये मानता हूँ धर्मांतरण अगर हो रहा है, किसी को कोई धर्म अच्छा लग रहा है वहाँ पर जा रहा है, तो उसमें कोई गलत बात नहीं है। हमारी अपनी मान्यता है, मेरी मान्यता किसी धर्म के ऊपर है और मैं जा रहा हूँ, तो इसमें कोई भी गलत या अशोभनीय बात नहीं है। लेकिन जिस तरह से इसको सियासत करने वाले लोग सियासी हवा दे रहे हैं, इसको पेश कर रहे हैं, इसके ख़राब कर रहे हैं माहौल को पूरे, वो मेरे ख्याल से गलत है। एक के बाद एक बयानबाजी हो रही है कि 2021 तक पूरा देश हिंदू होगा या ये धर्मांतरण वाले मामले यहीं नहीं रुकेंगे, चलते रहेंगे। मतलब एक तरीके से चेन जैसे सिस्टम बन गई है और लगातार इस तरह के मामले सामने आ रहे हैं। वो बहुत ज़्यादा चिंता का विषय है मेरे ख्याल से हमारे जैसे मुल्क के लिए, जो कि पूरा धर्मनिरपेक्ष, यहाँ पर सारे धर्मों को मान्यता है, सब धर्मों को सम्मान है। वहाँ पर यदि आप एक ही बहाव में बहेंगे तो मेरे ख्याल से आने वाले समय में दिक्कत पैदा कर सकता है।
जी, एक धर्मनिरपेक्ष देश में ऐसी स्थिति पैदा होना अपने आप में कई सवाल खड़ा करती है और ये बेहद ही निंदनीय बात है। मैं एडविन जी से जानना चाहूंगी कि जिस तरह ये मामले सामने आ रहे हैं, ऐसे में कई तथ्य निकलकर सामने आए हैं कि कहीं ना कहीं लालच देकर या फिर लोगों को, लोगों पर दबाव बनाकर ये सब किया जा रहा है। आप इस पूरे मामले पर क्या कहेंगे?
देखिए चीनू, जो राजनीतिकरण हो रहा है धर्म का वो बड़ा गलत है और इस तरह की चीज़ों से राजनेताओं को भी बचना चाहिए और आम जनता को भी इन सारी चीज़ों को ध्यान देना चाहिए और ना कि इन मामलों को तूल देना चाहिए। और मेरा मानना है कि मीडिया को भी ख़ास तौर पे ऐसे मुद्दों को हाईलाइट नहीं करना चाहिए ज़्यादा, जो कि बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड हो रहे हैं। और इन सारी चीज़ों से बचते हुए अगर हम चलेंगे, कोई किसी में भी आस्था रखता है वो बने, लेकिन जबरन ज़बरदस्ती जो ये चीज़ें हो रही हैं वो गलत हैं, उनका विरोध होना चाहिए और राजनीति नहीं होनी चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा।
अगर कोई अपनी इच्छा से धर्म परिवर्तन करता है तो वो उचित है, और अगर उनके साथ जबरन इस तरह का व्यवहार किया जाता है वो तो, तो बेहद ही गलत है। गायत्री जी, आप इस पूरे मामले पर क्या कहेंगी?
जैसा कि चीनू जी, मैं धर्मांतरण का मुद्दा भी अपने का आगरा में हुआ, बहराइच में हुआ, और वाकई में बहुत ही सोचने वाली बात है कि ऐसा क्यों हो रहा है। किसी को हिंदू बनाना, किसी को जबरन मुसलमान, किसी को ईसाई। अभी हाल ही में वहाँ पे टुंडला की, टुंडला का केस है, 20 महिलाओं ने ईसाई धर्म को अपना लिया, लेकिन उसके पीछे जबरन उस पर मजबूरी आई थी। तो कहीं ना कहीं जबरन भी नहीं कह सकते आप, और एक मजबूरी भी इंसान की होती है जो इसके पीछे कर, जो धर्म परिवर्तन वो करते हैं। तो ले दे के एक अगर आपकी इच्छा से कोई धर्म परिवर्तन हो रहा है तो वो तो सही है, अगर जबरन हो रहा है तो वाकई में उस पर एक्शन होना चाहिए और सरकार को उस पर वाजिब कदम उठाना चाहिए।
जरूरत है सरकार को कदम उठाने की और कुछ लोग मजबूरी वश भी ये कदम उठाने को तैयार हो जाते हैं। आज हमने बात की धर्म और आस्था के नाम पर। जिस तरह धर्मगुरु लोगों का बेवकूफ बनाते हैं और उन, उनकी मानसिकता के साथ खिलवाड़ करते हैं, ये बेहद ही निंदनीय बात है। अगली बार आपसे फिर मुलाकात होगी किसी सामाजिक मुद्दे के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।